क्या आप एक थ्री डी विजुअलाइज़र हैं? क्या आप 3ds Max या v-ray पर काम करते हैं? क्या आपका रेंडर सही नहीं आता है? आपको बहुत प्रॉब्लम होती है, रेंडर आउटपुट जैसा आपको चाहिए वैसा नहीं आता है? तो इस वीडियो को पूरा देखें, छोटी सी वीडियो है, पूरा देखें कंप्लीट, बिना स्किप करें, एक एक बात पे ध्यान दें। मेरा नाम gulshad ansari है और आज की इस वीडियो में मैं आपको गाइड करने वाला हूँ रेंडर के बारे में। और मैं एक ग्रुप क्लास बना रहा हूँ स्पेशल उन्हीं के लिए जो पहले से ही काम करते हैं और उनके रेंडर में प्रॉब्लम आ रही है, वो सेटिस्फाई नहीं है अपने आउटपुट से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा कि आपको क्यों प्रॉब्लम्स आती हैं रेंडर के टाइम पर। देखिए, जब रेंडर किया जाता है तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि आप रेंडर की क्वालिटी या रेंडर की सेटिंग के ऊपर डिपेंड करें कि बस इसी से आपका आउटपुट आ जाएगा। नहीं, रेंडर पांच चीज़ों पर डिपेंड करेगा मेरे हिसाब से। मॉडलिंग, ठीक है, उसके बाद lighting, texturing, rendering and post production. अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पोस्ट प्रोडक्शन में की जाती हैं, लेकिन उनका ध्यान हमें मॉडलिंग के टाइम पर ही रखना होगा। अगर आपने उस चीज़ का ध्यान मॉडलिंग के टाइम पे नहीं रखा और पोस्ट प्रोडक्शन करने बैठ जाएं, तब भी काम इनकम्प्लीट है। तो इस कोर्स में ये सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी। अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं, ट्वेंटी सेवेंथ जनवरी से कोर्स स्टार्ट होने वाला है और आप लोग अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो मैं इस वीडियो में अब टॉपिक बताता हूं कि इसमें मैं क्या-क्या चीज़ों को कवर करूंगा, क्लास कैसे होगी, पूरा ध्यान से सुने। आपको फिर मुझे पूछना नहीं पड़ना, मेरे पास आपको कॉल नहीं करनी पड़नी, मुझे व्हाट्सअप नहीं करना पड़ना, ठीक है। बस फिर आप डायरेक्ट ज्वाइन करेंगे। इसमें सबसे पहले मैं सिखाऊंगा मॉडलिंग के टिप्स जो हमें रेंडर के टाइम पर, यानी कि जो पोस्ट प्रोडक्शन में हमें काम आएंगे, ठीक है। मॉडलिंग में जैसे सपोज करो फाइल ज़्यादा हैवी हो गई, कोई बड़ा प्रोजेक्ट बना रहे हैं, कॉलोनी बना रहे हैं, कोई पूरी बहुत सारे उसमें घर रख दिए, ट्रीज़, कारें, ये वो, उसको कैसे मैनेज करना है, अपने प्रोजेक्ट को कैसे मैनेज करना है पूरे, किस तरह से आप, अगर आपने सपोज करो कोई प्रोजेक्ट बनाया उसमें बहुत सारे मॉडल्स इंपोर्ट कर दिया आपने, तो कैसे आप उसको ऑर्गेनाइज करेंगे, किस तरह से मैनेज करके उसको रेंडर निकालेंगे, क्योंकि सिस्टम हो सकता है आपका लो कॉन्फ़िगरेशन का हो, तो फिर आपको हल्का पे काम करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ों का गाइड दिया जाएगा। मतलब ये ज़रूरी नहीं है, मैं आपको कोई ऐसी कोई पुड़िया नहीं देना का जादू की क्या आप ये फार्मूला लगा दो तो आपका हो जाएगा, नहीं, आपको गाइड करूँगा, अपने हिसाब से काम करना है। सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन अगर कम है तो किन चीज़ों का ध्यान रखना है और किन चीज़ों पर आपको काम करना है। आपका मेन चीज़ आपका प्रोजेक्ट होता है जो आपको दिखाना है। अगर सपोज करो आप फ्रंट एलिवेशन बना रहे हो किसी घर का, तो आप फ्रंट एलिवेशन पर ही फोकस करोगे, ठीक है। फालतू की चीज़ें में क्या लगाना है अपने हिसाब से, कम से कम ठीक है। अगर आपके पास बढ़िया सिस्टम है, आप हैंडल कर सकते हो, तो फिर तो आप कुछ भी लगा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ज़्यादातर जो है ना, जो सीख रहे होते हैं उनके पास इतना हाई सिस्टम नहीं होता है। अच्छा सिस्टम तो लाखों में आता है, यानी कि एक लाख से ऊपर ही अच्छा सिस्टम आता है। तो आपको कैसे कैसे ये चीज़ें हैंडल करनी है मॉडलिंग में, ठीक है। उसके बाद लाइटिंग, यानी कि कैमरा आएगा, उससे पहले तो कैमरा कैसे लगाना है उसके लिए आपके अंदर एक फ़ोटोग्राफ़र होना चाहिए। अगर फोटोग्राफर भी नहीं है तो फोटोग्राफी के कुछ टिप्स आपको पता होने चाहिए कि फ़ोटो किस तरह लिया जाता है, किस तरह से अच्छा व्यू आएगा। तो फोटोग्राफी के टिप्स बताए जाएंगे इसमें आपको किस तरह एंगल के में आपको निकालना है कैमरा, किस एंगल में रखना है, किस हाइट में रखना है, टारगेट कहाँ पर होना चाहिए, इसकी शटर स्पीड, ये वो वाइट बैलेंस, ठीक है, ये चीज़ें इसमें जो होती हैं। कंजक्टेड एरिया में कैसे आप किस तरह से कैमरा लगाएंगे। अगर कहीं छोटा स्पेस है, कुछ लोग क्या करते हैं वॉल को हाइड करा और कैमरा लगा दिया, बाहर से सन भी लगा रखा, सारी सन की लाइट अंदर जा रही है, ऐसा लग रहा कमरा पूरा खुला हुआ हो, सनलाइट इतनी ज़्यादा उसमें चली जाती है। तो किस तरह से आप इन चीज़ों को मैनेज करेंगे। कुछ लोग कैमरा के लेंस के साथ में छेड़खानी कर देते हैं, छोटी जगह को एक ही रेंडर में दिखाने के लिए वो कैमरा के लेंस को जो है ना वाइड एंगल में करते हैं। वो ऐसा लगे अगर दस फुट का रूम है तो वो ऐसा लगता है बीस फुट का रूम हो। तो इन चीज़ों को कैसे आपको करना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है, गल गलती किस जगह आप कर रहे हो, आप मुझे अपना रेंडर भेज सकते हो और उसी के हिसाब से आपकी गलतियों को भी बताऊंगा मैं क्या क्या आप इसमें गलती कर रहे हो। और क्लास हमारी डायरेक्ट होगी जूम पर, ऐसे ही जैसे बात होगी ना डायरेक्ट आप पूछेंगे अपना सवाल कुछ भी। और क्लास भी नाइट में रखी जाएगी, जो जॉब कर रहे हैं वो आसानी से क्लास ले सकें। और क्लास डेली भी नहीं होगी, हफ्ते में तीन या चार क्लास होंगी जिससे आप क्लास लेके उसको अच्छे से प्रैक्टिस कर सको। ट्वेंटी सेवेंथ जैन से क्लास स्टार्ट हो रही है, जिसको ज्वाइन करना है वो ज्वाइन कर सकते हैं। अभी थोड़ा सा और मैं इसमें बताता हूँ आगे क्या-क्या सिखाया जाएगा। टेक्सचरिंग से रिलेटेड आपको बातें बताई जाएंगी, टेक्सचर में किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है, टेक्सचर को किस तरह से इम्प्रूव करेंगे फोटोशॉप को यूज़ करके, यानी कि तीन सॉफ्टवेयर यूज़ होंगे, 3ds Max, V-Ray and Photoshop. और जो रिसोर्सेज हम ऑनलाइन लाएंगे वो बताए जाएंगे आपको, फ्री में कहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं और कहाँ तक मिल सकते हैं फ्री में, नहीं तो फिर आपको ख़रीदने भी पड़ सकते हैं, कहीं और से भी ले सकते हैं। वो सारी चीज़ें इसमें डिस्कस की जाएंगी, आपको सारी टिप्स बताई जाएंगी। यानी कि आप मोटी सी बात में कह सकते हो आपको सीधा रास्ता मिलेगा काम करने का। उसके बाद आपको जो है ना खुद ही आपका दिमाग काम करने लगेगा कि किस तरीके से जो है ना 3ds Max में काम किया जाता है v-ray को यूज़ करके और किस तरह से आपका आउटपुट आएगा। धीरे धीरे जो है ना आपकी क्वालिटी बढ़ने लगेगी जब आपको सही रास्ता मिल जाएगा और आप उस तरीके से काम करोगे। अभी क्या करते हैं कुछ लोग यूट्यूब से ट्यूटोरियल देखे, जिसके भी आप ट्यूटोरियल देखोगे सबके अलग-अलग मिलेंगे, आप किसी एक से प्रॉपर रास्ता सीख लो, उसके बाद खुद ही आप अपने रास्ते बनाने लगोगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने की। तो इसमें क्या है, फिर उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन है। रेंडर में क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है जिससे कि अब बाद में हम फिर पोस्ट प्रोडक्शन करेंगे। और पोस्ट प्रोडक्शन में आप देख सकते हैं, जैसे अभी आप यहाँ पर मेरी स्क्रीन पर आ जाइए, ये यहाँ पर कोई किचन डिज़ाइन है, ये एक ऑनलाइन क्लास का ही है, ग्रुप क्लास का, ठीक है। अब इसमें मेन काम क्या है हमारा, किचन। बस इसमें जो सामान रखे हुए हैं वो बाद की बात है, पहले किचन का मेन है, यानी कि किचन में आप क्या क्या दिखा रहे हैं, जैसे सपोज करो सीलिंग या फ्लोर या कैबिनेट वगैरह, ये आपकी मेन हो गई। अब इनमें जो चीज़ें यूज़ हो रही हैं, कहाँ कहाँ पर लाइट आ रही है, किस तरह की लाइट आ रही है, कैसी शक्ल की लाइट है, वो दिखाना मेन काम है, वो ज़रूरी है। कैबिनेट में किस तरह के डिज़ाइन है, किस तरह के कलर्स लिए जा सकते हैं, जो हैंडल हैं किस तरह के हैं, प्रोफाइल वाले हैं या बाहर वाले हैं, कैसे हैं, वो चीज़ें आपको दिखानी पड़ेंगी, ठीक है। उन चीज़ों की मॉडलिंग कैसे है, ये आपका मेन काम हो गया। उसके बाद इक्विपमेंट्स के मतलब कहाँ कहाँ पर आपको अप्लाइंसेज जो होते हैं किचन के, जैसे सपोज करो डिश वॉशर हो गया, या इसमें आपका ये माइक्रोवेव ओवन हो गया, चिमनी हो गई, ये उसके बाद की बात है। फिर उसके बाद थोड़ी सी डेकोरेशन, डेकोरेशन किस लिमिट तक आप कर सकते हैं अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग, वो आपको गाइड किया जाएगा। जैसे सपोज करो आपने यहाँ पर कुछ फ्लावर पॉट रख दिए, कुछ क्रॉकरी का सामान रख दिया, चम्मच स्पून वगैरह ये, ठीक है, कुछ प्लेट्स रख दी, कप गिलास, ये कुछ चाय की वो केतली सी रख दी। तो इन चीज़ों को थोड़ा बहुत बताया जाएगा कि कितना रखना है। ला तो कहीं से भी सकते हैं, बहुत सारे मॉडल किसी फ्रेंड से ले लो, ठीक है, कुछ मॉडल्स मैं भी दे दूँगा, और कुछ रिसोर्सेज बहुत है ऑनलाइन फ्री में डाउनलोड करने के, कहीं से भी कुछ भी मिल जाता है, उसको डाउनलोड करके वो ले आओ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बताई जाएंगी। तो देखिए जैसे किचन का है तो इसका रेंडर भी कर रखा मैंने यहाँ पर, अगर आप देखेंगे ये इसका रेंडर है, और रेंडर के बाद पोस्ट प्रोडक्शन वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। रेंडर होने के बाद पोस्ट प्रोडक्शन से फाइनल रिज़ल्ट आता है। जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे ये इसका रेंडर आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर इसमें बहुत सारे ये रेंडर एलिमेंट्स आते हैं, ये किस किस तरह से हम फ़ोटोशॉप में यूज़ करेंगे, ठीक है। बहुत सारे रेंडर एलिमेंट यहाँ पर देखने को हमें मिलते हैं। तो इनकी हेल्प से किस तरह से हम वहाँ पर अपना इसको प्रोजेक्ट को फाइनल करेंगे, फाइनल आउटपुट तब आएगा, ठीक है। ये देखो ये चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी इस ग्रुप क्लास में। जो भी ज्वाइन करना चाहता है ज्वाइन कर सकता है। वैसे तो अगर आप फ़ोटोशॉप यानी कि v-ray और पोस्ट प्रोडक्शन ही सीखो तो उसकी फ़ीस टेन थाउजेंड है, लेकिन यहाँ पर इस ग्रुप क्लास की फ़ीस कम करके रखी गई है थ्री थाउजेंड ओनली।
सिर्फ इसी टाइम के लिए है, इसके बाद ये वाला ग्रुप नहीं बनेगा, सिर्फ ये एक ही बार बन रहा है। और ये भी इसलिए बन रहा है क्योंकि बहुत सारे जो है ना मैसेजेस मेरे पर आ रहे हैं लोगों के, और वो कह रहे हैं कि सर कोई इस तरह की ग्रुप क्लास बना लो। कुछ ने तो ऑलरेडी ज्वाइन भी कर लिया है और मैं लिमिटेड स्टूडेंट रखूँगा, तो जिसको ज्वाइन करना है बहुत अच्छा मौका है। थ्री थाउजेंड रुपीज़ ओनली, ये आपका इतना सा अमाउंट है, आप किसी एक प्रोजेक्ट करके ये अमाउंट अपना वापस ले सकते हो, यानी कि आपने तीन हज़ार रुपये में सिर्फ सीख लिए ये सारी चीज़ें, ठीक है, और आपको एक कोई प्रोजेक्ट मिल गया तो तीन हज़ार रुपये में किसी भी प्रोजेक्ट से आप ले लोगे। मैं जल्दी ही वीडियो बनाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप प्रोजेक्ट के प्राइस बताएं क्लाइंट को, इंटीरियर के या एक्सटीरियर के, किस हिसाब से आप क्लाइंट से बात करें, उसको बताएं कि एक प्रोजेक्ट के आप क्या चार्ज करेंगे, ठीक है। अब कोर्स की बता देता हूँ कि कितने दिन लगेंगे कोर्स के। जूम पर क्लास होगी, तीस से चालीस मिनट की क्लास होती है, हफ्ते में तीन चार क्लास होंगी। नाइट में क्लास रखी जाएगी, नौ से दस के आसपास का टाइम रखा जाएगा, नौ से दस के बीच में टाइम रखा जाएगा क्लास का, क्योंकि सब जॉब वाले उस टाइम तक ऑफिस से आके खाना वाना डिनर विनर करके अपना फ्री हो जाते हैं, उस टाइम पे क्लास ले लेंगे। क्लास लेने के लिए आपके पास लैपटॉप या डेस्कटॉप होना ज़रूरी है। अगर वो नहीं है, मोबाइल से भी आप काम चला सकते हैं, फिर आप अपना ऑफिस में जाके इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन लैपटॉप डेस्कटॉप हो तो वो सबसे अच्छा है। अपने सवाल जवाब जो भी करने हैं उसके लिए बिल्कुल रेडी रहना है। मेरे से वन टू वन आपको सवाल जवाब करने हैं। तो बहुत अच्छा ऑफर है, फर्स्ट एंड लास्ट टाइम ये बन रही है क्लास, और इस कोर्स को ख़त्म होने में ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह या बीस दिन लगेंगे। और ऑन द टॉपिक बात करूँगा, आपको डायरेक्ट इसके चीज़ें बता दूंगा मैं आपको कैसे ये करना है। उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आ गया होगा। और जिसको ज्वाइन करना है, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सअप नंबर दिया है, आप मुझे व्हाट्सअप करें और ज्वाइन करें। तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वहाँ पर बहुत सारी नई नई टिप्स एंड ट्रिक्स और नए नए ट्यूटोरियल्स आपको मिलते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। साफ सफाई का ध्यान रखें, गरीबों की मदद करें। Thank you.